Good morning friend, today is the six December. We will discuss here an editorial from the Hindu. और आज का एडिटोरियल है ऑनेस्ट रेकनिंग। ऑनेस्ट रेकनिंग का मतलब, ऑनेस्ट का मतलब ईमानदार होता है, you know very well. Reckoning का मतलब किसी को समझना, मैं लिख देता हूँ, ठीक है, या उन लोगों की काउंटिंग करना, उनसे एक्सपेक्टेशन करना, इसके बहुत सारे मीनिंग होते हैं रेकनिंग के, ठीक है। फिलहाल तो समझने से है कि कौन-कौन से देश ईमानदार हैं जो फॉसिल फ्यूल से हटना चाहते हैं और ग्रीन एनर्जी पर आना चाहते हैं। उस पर लिखा हुआ पूरा का पूरा एडिटोरियल है, बहुत ही खास है और बहुत सारी वोकैब मिलने वाली है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है ये। क्लियर? तो जो जितने भी हाईलाइटेड वर्ड हैं इसको मैं एक्सप्लेन करूँगा यहाँ पर, और इसकी पीडीएफ चाहिए अगर आपको तो टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी, जिसका लिंक मैंने नीचे दिया है, ठीक है। कहाँ मिलेगी? टेलीग्राम, वहाँ जाइए और वहाँ से पीडीएफ ले लीजिए। पहला वर्ड है रेकन। रेकन का मतलब अनुमान लगाना, माना जाना या एक्सपेक्ट, बिलीव, सपोज, ये सारे के सारे क्या हैं, सिनोनिम है इसके। दूसरा वर्ड है रैंगल, बहस करना, तकरार करना, इंटेंस आर्ग्यूमेंट जिसको बोलते हैं, या फिर कोरल नॉइसली आप बोल सकते हो। कंसेंसस का मतलब सर्वसम्मति होता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है क्योंकि बहुत बार पूछा गया है, ये भी इंपॉर्टेंट वर्ड है। सेम ओपिनियन, ओपिनियन नहीं होना चाहिए, हाँ सेम ओपिनियन होना चाहिए, ठीक है, करेक्ट है, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट वर्ड है आर्टिकुलेट। आर्टिकुलेट का मतलब साफ बोलना होता है, एक्सप्रेस और स्टेट क्लियरली, यानी साफ साफ कह देना। रन अप टू का मतलब टू मूव टू वर्ड्स, मतलब किसी की ओर जाना। फ्रेजल वर्ब है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। परसीव का मतलब समझा देना होता है, अनुभव करना भी होता है। बिकम कॉन्शियस ऑफ यानी किसी की जानकारी होना। कॉम्प्रीहेंड का मतलब समझना। एंडोर्स का मतलब समर्थन करना। अप्रूव ऑफ, अप्रूव के साथ हमेशा ऑफ प्रीपोजिशन आती है, ध्यान रखना, या बैक या सपोर्ट भी आप बोल सकते हो। एब्सटेन का मतलब होता है से परहेज करना, और एब्सटेन के साथ एक फिक्स प्रीपोजिशन होती है, उसे कहते हैं हम फ्रॉम। क्या कहते हैं? फ्रॉम, ध्यान रखना। जैसे रिफ्रेन फ्रॉम होता है, यानी बच, किसी से बचना। फेज डाउन का मतलब धीरे धीरे किसी भी चीज़ की कमी हो जाना या घट जाना, ग्रेजुअल रिडक्शन जिसको बोलते हैं। अनअबेटेड का मतलब टूट या ज्यों का त्यों, कंटिन्यू एट फुल स्ट्रेंथ। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक तो कर ही देना, प्लस शेयर भी आप कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है हमारा एस्च्यू। एस्च्यू भी काफ़ी अच्छा वर्ड है और ये रिपीटेड है, मैं आपको बता दूं। इसका मतलब छोड़ना, त्यागना, अवॉइड, स्टे अवे, ठीक है। ये सब के सब क्या होते हैं, इसके सिनोनिम होते हैं, ध्यान रखना। पैराडॉक्स का मतलब होता है वह बात जो वास्तव में सच हो परंतु देखने में झूठी जान पड़ती हो, डेट इज कॉल्ड पैराडॉक्स, ठीक है, या विरोधाभासी इसको हम कह देते हैं, ठीक है।
गियर्ड का मतलब सामग्री होता है, equipment consisting of miscellaneous. Miscellaneous की स्पेलिंग चेक कर लेना क्योंकि ये स्पेलिंग याद कर लोगे ना तो पेपर में आपको हेल्प होगी, कभी-कभी ये पूछ लेता है स्पेलिंग में, ठीक है। आर्टिकल्स याद कैसे करोगे मैं आपको बता देता हूँ। मिस याद कर लो, सेल याद कर लो और एन याद कर लो, ईनियस और याद कर लो, इस तरह से ब्रेक करके, ठीक है, तो आपको याद रहेगी। क्लियर है। अब हम कुछ क्विज पे आ जाते हैं, पीवाईक्यू। सम ईडियम का मीनिंग बताना है सेंटेंस में, ठीक है, क्या है। सम लुक टू, ठीक है, लेगिस्लेशंस टू हैसन, हैसन का मतलब जल्दी करना, प्रोग्रेस ऑफ सोशल रिफॉर्म। कुछ लोग देखते हैं लेगिस्लेशन के ऊपर या उम्मीद रखते हैं कि कुछ प्रोग्रेस जल्दी होगी, सोशल रिफॉर्म सुधार होगा, ठीक है। लुक टू का मतलब होता है एक्सपेक्ट करना या उम्मीद करना या रिलाई करना, बात एक ही है, ठीक है। और पीक एट का मतलब चेक करना होता है, सी का मतलब देखना होता है, इग्नोर का मतलब अनदेखा कर देना, ठीक है। तो इसको,
R E T C T O U
ठीक है, पीक एट का मतलब चेक करना,
Another of this
ठीक है, देखना, देखने के सेंस में ही आता है। फिलहाल रिलाई ऑन ही ऑप्शन यहाँ पे क्या है, परफेक्ट है और कोई तो ऑप्शन भी नहीं है, इसलिए हमें रिलाई ऑन भी लगाना पड़ेगा। दूसरा है select the appropriate, most appropriate collocating word to fill in the blank, यानी कोलोकेटिंग यानी कि जो इससे रिलेटेड वर्ड हो और सेंटेंस को या वर्ड को मीनिंगफुल बना दे, भरिए, ठीक है, या फिल इन द ब्लैंक ही कर दो तब भी बात एक ही है। स्वाति एंड राघव आर, ठीक है, ध्यान देना, आर फ्रेंड्स, कैसे फ्रेंड, बुजुम, हार्टली, हार्टी या टाइट या डीप, तो ये यहाँ तो कोई मतलब ही नहीं है। बुजुम होता है, बुजुम का मतलब होता है एकदम पक्के दोस्त, लौंटे यार जिसको बोलते हैं ना वो वाला, पक्के दोस्त, ठीक है, तो बुजुम ही यहाँ पे भरा जाएगा। हार्टी का मतलब दिल से होता है, टाइट का मतलब पक्के, डीप का मतलब गहरे, तो ये तो कोई सेंसफुल ही नहीं है। सेंसफुल क्या है आपका फर्स्ट वर्ड। इसमें पूछा है स्पेलिंग, करेक्ट स्पेलिंग बतानी है। क्रोनोलॉजिकल होता है तो स्पेलिंग इसमें क्रोनो, क्रोनोलॉजिकल, ठीक है, पहला ही वर्ड है, मैं देखूंगा भी नहीं। नेक्स्ट वर्ड क्या है, तो option number first is your answer, ठीक है। ये क्वेश्चन तीन क्वेश्चन मैंने कराए हैं, तीन में से अगर आपने तीनों किए, थ्री बाई थ्री आपने क्वेश्चन किए हैं तो वेल एंड गुड, अगर नहीं किए हैं तो थोड़ी सी और प्रैक्टिस कीजिए, यू मस्ट डू। अब आ जाते हैं हम एडिटोरियल पर। ऑनेस्ट रेकनिंग, हमें उम्मीद है उन देशों से जो ऑनेस्टली काम करते हैं, जिनको ऑनेस्टली समझा जाता है या ऑनेस्ट देख, ऑनेस्ट के रूप में देखा जाता है, ठीक है, उससे रिलेटेड ये क्या पूरा का पूरा आर्टिकल है। मेजर वर्ड दुनिया, ठीक है, मेजर मतलब बड़े पैमाने पर, इकोनॉमीज सीम्स, या मेजर वर्ड को अगर मैं बात करूं जो बड़े-बड़े देश हैं इनकी इकोनॉमी बहुत हाई है, बड़ी है। इकोनॉमी सीम्स प्रतीत होते हैं अनविलिंग, अनिच्छुक,
I C A L O L P
ठीक है, ऐसे लिखूँ मैं,
list L I S T E T system list T
अनिच्छुक, ठीक है,
S
अनिच्छुक प्रतीत होते हैं, मतलब जो
N C U N K
इच्छा ही नहीं कर रहे हैं। Move away from fossil fuel, move मतलब हटने का, हटना, ठीक है, यानी मेजर बड़े-बड़े जो देश हैं या बड़े-बड़े पैसे वाले देश हैं, डेवलप देश हैं, वो प्रतीत होते हैं, दिखते हैं अनविलिंग, अनिच्छुक to move away from fossil fuel.
L
Fossil fuel से नहीं हट रहे हैं वो, जितने भी बड़े-बड़े देश हैं, इकोनॉमी वाले, जैसे अमेरिका है, चाइना है, इवन इंडिया, ठीक है, तो ये सब के सब क्या हैं, हट नहीं रहे हैं फॉसिल फ्यूल से। अगर फॉसिल फ्यूल से नहीं हटेंगे तो ओबियसली क्या होने वाला, टेम्परेचर पृथ्वी का बढ़ जाएगा, ग्लेशियर पिघल जाएँगे और हमारे जो जितने भी फॉसिल फ्यूल हैं सभी ख़त्म होंगे, फिर तो बहुत सारा नुकसान हो जाएगा। क्लियर। अब सेंटेंस को मैंने हाईलाइट कर रखा है, अब मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ। The boundary wall enclosing discussions around global climate is 5 point degree Celsius. अब देखिए, ये अगर मैं इस क्लॉज की बात करूँ यहाँ से यहाँ तक, ये कहना क्या चाहता है? ये कहना चाहता है कि बाउंड्री वॉल, एक बाउंड्री वॉल एनक्लोजिंग जो घेरती है, ठीक है, ये घेरती है किस चीज़ को, डिस्कशन को, यानी कि जो हमारा डिस्कशन चल रहा है ना, ये इस तरह से घेर लेती है। Around global climate is five one point five degree, यानी ग्लोबल जो क्लाइमेट है, ये हमारे डिस्कशन चल रहा है ग्लोबल क्लाइमेट को लेकर के, तो ये इसकी एक बाउंड्री बना दी गई है। बाउंड्री कैसी, 1.5 डिग्री सेल्सियस से बियॉन्ड टेम्परेचर ना जाना चाहिए हर कीमत पे, यानी कि हमारा टेम्परेचर 1.5 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए। वॉल का मतलब दीवार से है, ठीक है, बाउंड्री का मतलब आप जानते ही हैं, ठीक है, ये भी दीवार होती है बड़े ऊपर ऊपर वाली। क्लियर हो गया इतना पॉइंट। और the average increase in global pre industrial temperature, global temperatures since pre industrial times, जो एवरेज इंक्रीज है ग्लोबल दुनिया में टेम्परेचर का सिंस प्री इंडस्ट्रियल टाइम, जब से इंडस्ट्री शुरुआत हुई है तब से, ठीक है, पहले कितना था 1.5 डिग्री सेल्सियस, लेकिन अब इससे ऊपर नहीं जाना चाहिए। अभी का अगर टेम्परेचर की हम देखें तो लगभग 2 डिग्री सेल्सियस के आसपास है और इससे ऊपर ही जा रहा है। तो कहने का मतलब है टेम्परेचर को मेंटेन करना है यहीं पर, ठीक है, जिससे कि आगे ना बढ़े। अच्छा, यहाँ तक क्लियर हो गया सेंटेंस। नेक्स्ट सेंटेंस पे मूव करते हैं। सेंटेंस ये लीजिए, आगे इन्होंने बोला है सेंटेंस को कि now that one degree Celsius is crossed, एक डिग्री सेल्सियस क्रॉस हो चुका है। All the wrangling underway at the climate summit in Dubai is to cap the half degree rise. ये सेंटेंस जो यहाँ पे है, देखिए देखिए ये सेंटेंस कहता क्या है। पहले तो ये समझें कि सिंपल में बना हुआ है, ठीक है, कि now that one degree Celsius is crossed, एक डिग्री से तो पार ही हो चुका है क्योंकि यहाँ पे डेढ़ की बात की है, ठीक है, डेढ़ degree Celsius. All the wrangling, wrangling का मतलब होता है शोरगुल होना बातचीत में, जब हम डिस्कस करते हैं नाराजगी हो जाती है ना, वो वाली चीज़। All the wrangling underway, underway मतलब चल रही है, at climate, at the climate summit, climate summit पर डिस्कशन चल रहा है, क्लाइमेट समिट पर, ठीक है, जो डिस्कशन चल रहा है कहाँ पर, दुबई में, is cap to half degree rise. उन्होंने फिर क्या किया, पहले तो बात की गई थी एक डिग्री की डिस्कशन चल रहा था कि एक डिग्री पर लाना है, लेकिन फिर जब डिस्कशन ज़्यादा हुआ कि पॉसिबल ही नहीं है एक पे लाना, तो डेढ़ की बात कर दी गई, ठीक है, डेढ़ डिग्री सेल्सियस की। ग्लोबल प्लेज, ग्लोबल दुनिया प्लेज लेती है टू कट एमिशंस, एमिशन का मतलब उत्सर्जन, are insufficient to achieve this, कि ग्लोबल अगर प्लेज ले भी ले इमिशन को कट करने की, तब भी इनसफिशिएंट है ये, मतलब फिर टेम्परेचर इतना मेंटेन कर पाएँ कि एक डिग्री पहुँच जाए, ये संभव ही नहीं है। डेढ़ भी पॉसिबल नहीं है इतने आसानी से, क्योंकि टेम्परेचर काफ़ी बढ़ गया है और इतना हम कार्बन एमिशन एकदम स्टॉप थोड़ी कर सकते हैं, टाइम लगेगा, क्योंकि हर चीज़ जितने भी फॉसिल फ्यूल हैं सभी देश इस्तेमाल करते हैं और एकदम से तो नहीं रोक पाएंगे उन्हें। क्लियर। आगे देखिए करंट एस्टिमेट्स, अगर हम अभी का अनुमान देखें, are that to limit warming 1.5 degree Celsius world requires 3 times more renewable energy capacity by 2030 और एटलीस्ट 11,000 गीगावाट। उन्होंने बोला कि अभी का जो अनुमान है, ठीक है, है कि लिमिट वार्मिंग 1.5 डिग्री सेल्सियस है, ठीक है, पृथ्वी इसे बढ़ने नहीं देंगे। द वर्ल्ड रिक्वायर्स, इसके लिए ज़रूरत होती है, प्रेजेंट इंडेफिनिट है, ध्यान रखना, 3 टाइम्स मोर रिन्यूएबल एनर्जी, कि 3 गुना ज़्यादा एनर्जी चाहिए हमें, जितनी हम अभी जनरेट कर पा रहे हैं उससे 3 गुना ज़्यादा। कैपेसिटी बाय ट्वेंटी, ट्वेंटी थर्टी, तो यानी अगर हम कार्बन एमिशन को जिस हिसाब से बात की गई है रोकने की या कट करने की, तो कट करने से होगा क्या, हमें एनर्जी की तो ज़रूरत पड़ेगी लगातार डेवलपमेंट करने, करने के लिए, तो वो एनर्जी आएगी कहाँ से, तो ग्रीन एनर्जी लेनी पड़ेगी, और जब ग्रीन एनर्जी आएगी तो उसके लिए हमें ज़्यादा काम करना पड़ेगा, यानी ग्रीन एनर्जी कैपेसिटी बढ़ाने के लिए 2030 तक 3 गुना ज़्यादा एनर्जी चाहिए, या कम से कम 11,000 किलोवाट गीगावाट एनर्जी की ज़रूरत होगी।
अब आगे वाला सेंटेंस आप देखिए, यहाँ पे उन्होंने क्या बोला है, that there is wide global consensus, सभी लोगों की सहमति थी ऑन द नीड, इस जरूरत पर, फॉर दिस ट्रिपलिंग, तीन गुना, was first formally articulate in the New Delhi leaders declaration at G twenty summit in Delhi in September. कि सितंबर के महीने में दिल्ली के अंदर जो जी ट्वेंटी की समिट हुई या जी ट्वेंटी के शिखर सम्मेलन हुआ, वहाँ पर नेताओं ने डिस्कशन किया और बोला कि तीन गुने एनर्जी की बात है ना, इस पर सब सहमति जता दी, सबने कह दी हाँ हमें ज़रूरत भी है, तीन गुना हमें क्या करना पड़ेगा, एनर्जी चाहिए, ठीक है, जितनी हम अभी प्राप्त कर पा रहे हैं ग्रीन एनर्जी से उसे तीन गुना और चाहिए। ये स्पष्ट रूप से आर्टिकुलेट, फॉर्मली तौर पे स्पष्ट रूप से बोला गया था, ठीक है, वॉज फर्स्ट फॉर्मली आर्टिकुलेटेड, ये पैसे में बना हुआ है, यहाँ से यहाँ तक देखना, क्लियर। अच्छा, यानी कि जी ट्वेंटी में जो डिस्कशन हुआ उसमें बोला गया था कि ग्रीन एनर्जी जो है अभी हमें बढ़ानी पड़ेगी, कितनी बढ़ानी पड़ेगी, तीन गुना, जितनी हम अभी जनरेट कर पा रहे हैं उससे तीन गुना और बढ़ानी पड़ेगी, तब जा कर के हमारी ज़रूरतें पूरी हो पाएंगी। जी ट्वेंटी में बोला गया था सितंबर के महीने में। In the running up to the Dubai summit, अगर दुबई समिट तक की हम बात करें, इट वॉज परसीव्ड, ऐसा समझा जाता है that this would be widely endorsed by the large group of about ninety one ninety countries signatory to UN convention on climate, कि क्लाइमेट पर जो कन्वेंशन हुआ था यूएन में, जितने भी देशों ने सिग्नेटरी यानी हस्ताक्षर किए थे एक सौ नब्बे देशों में, ध्यान देना, तो वो ये समझा जाता है कि सबके सब क्या कर रहे हैं, ग्रीन एनर्जी को सपोर्ट कर रहे हैं, एंडोर्स कर रहे हैं। It would be widely endorse, सबको द्वारा क्या किया जाए, सपोर्ट। कौन से जो बड़े पैमाने पर जो बड़ा ग्रुप है वन नाइन्टी कंट्रीज का जिन्होंने सिग्नेचर किए यूएन में कन्वेंशन, यूएन कन्वेंशन में जो क्लाइमेट पर डिपेंड था कन्वेंशन, ठीक है, उस कन्वेंशन का मतलब होता है सभा, जो सभा हुई थी या मीटिंग हुई थी, यहाँ मीटिंग ले देता हूँ मैं, ठीक है, उस पर सभी देशों ने लगभग एक सौ नब्बे देशों ने क्या किए, सिग्नेचर किए, यानी कि वर्ल्डली एक्सपेक्टेड थी ये वाली बात, ग्रीन एनर्जी वाली। आगे देखिए, it turns out that so far one one eight countries have endorse the pledge and two major country India and China have so far abstain from signing. कि इट टर्न्स आउट, ऐसा प्रतीत होता है, दिखता है क्या, सो फार अब तक एक सौ अट्ठारह कंट्री ने सपोर्ट किया, हैव एंडोर्स, ठीक है, ये सपोर्टेड बोल दीजिए, प्लेज जो हमने शपथ ली थी, एंड टू मेजर कंट्री जो बड़े-बड़े देश हैं, जैसे एग्जांपल तौर पे इंडिया है, एंड चाइना है, ये दोनों सब्जेक्ट हो गए, ध्यान रखना, और ये हैव है, ठीक है। दोनों ही देश so far have, so far, so far मतलब अब तक, एब्सटेन मतलब बचे हुए हैं फ्रॉम साइनिंग, ये दोनों ही देश साइन करने से बचे हुए हैं, चाइना और इंडिया, क्योंकि इनका डिपेंडेंसी फॉसिल फ्यूल पे ज़्यादा है। तो हमारे यहाँ पे कोल से संबंधित यानी जो फॉसिल फ्यूल है, कोयला, उसे जो एनर्जी जब प्राप्त करते हैं तो लगभग 70% जो कार्बन एमिशन होता है या ग्रीन हाउस गैस निकलती है वो कोयले से निकलती है हमारे यहाँ पे, यानी इंडिया में, ठीक है। दो सेंटेंस आ गए, मैं एक्सप्लेन करता हूँ। The global renewable and energy efficiency pledge, global renewable energy की बात करें, एफिशिएंसी प्लेज की बात करें जो शपथ की, while still a draft text, ये हमारे यहाँ पे एक ड्राफ्ट में लिखा हुआ है। सेज कहते हैं ग्लोबल रिन्यूएबल एनर्जी एफिशिएंसी के बारे में, प्लेज के बारे में कहते हैं कि इन देयर परस्यूट, उस पर हम काम तो कर रहे हैं ऑफ ट्रिपलिंग रिन्यूएबल एनर्जी कैपेसिटी, की जो ग्रीन एनर्जी है, रिन्यूएबल एनर्जी है, उसको हम ट्रिपल करने की कोशिश कर रहे हैं। Signatories should also commit to phase down of unabated coal power, कि हम जितने भी सिग्नेटरीज हैं जिन्होंने साइन किए देश ने, वो कमिट कर रहे हैं, वादा कर रहे हैं कि फेज डाउन धीरे धीरे कम करेंगे अनअबेटेड। अनअबेटेड का मतलब होता है कि बिना टच किए हुआ, ज्यों कहते हो, ठीक है, कि जो कोल है ना उसको हम धीरे धीरे कम कर पाएँगे। इन पर्टिकुलर विशेष तौर पर ending the continuity continued investment, कि हम इन्वेस्टमेंट बढ़ाते जा रहे हैं, unabated new coal fire power plant, कि जो नए नए कोल का मतलब कोयले वाले पावर जो प्लांट है, ठीक है, उनमें भी इन्वेस्टमेंट चल रहा है ग्रीन एनर्जी की ओर। This is the major red line for the India, लेकिन ये कहीं ना कहीं एक मेजर बड़े पैमाने पर रेड लाइन है, खतरे का निशान है। अगर इस तरह से काम करेगा तो ट्रिपल तो क्या डबल भी नहीं कर पाएगा। तो पहले तो साइन कीजिए, उस पर वर्क कीजिए, तब जा कर के हम ग्रीन या फिर रिन्यूएबल एनर्जी की ओर आगे बढ़ सकते हैं। अब ये सेंटेंस देखिए दूसरे पैराग्राफ को, while India has position itself as a champion for renewable energy, की इंडिया की जो पोजीशन है, जबकि वाइल के अंदर जबकि वो चैंपियन के रूप में रिन्यूएबल एनर्जी की, इट्स 2030 टारगेट की 2030 तक का टारगेट था, एज आर्टिकुलेटेड स्पष्ट रूप से कहा, इन इट्स फॉर्मल, फॉर्मल तरीके से कहा है इसने, नेशनली डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशन की नेशनली डिटरमाइंड तय किया हुआ कंट्रीब्यूशन जो है जिसको एनडीसी बोलते हैं, speak of tripling renewable energy capacity to 500 gigawatt from current 170 gigawatt, कि जो 170 गीगावाट हम लगभग अभी इस्तेमाल कर पा रहे हैं या जनरेट कर पा रहे हैं रिन्यूएबल एनर्जी, उसको लगभग 500 गीगावाट तक हमें बढ़ाना है। तो ट्रिपल तो हो ही गया, सत्तर तीन इक्यावन होता है, ठीक है। इट हैज़ रीट्रेटेड, इसने ये बताया, दोहराया, ठीक है, सेवरल टाइम्स, एनडीसी की बात हो रही है, कई बार, that it could not be force to give up certain fuels, लेकिन ऐसा फोर्स नहीं कर सकते थे, ठीक है, किस चीज़ के लिए कि गिव अप कर दें, छोड़ दें फ्यूल के लिए, कि जो फ्यूल है फॉसिल फ्यूल से हम एनर्जी स्टार्ट निकाल लेते हैं, तो ऐसा नहीं है कि इसे हम गिव अप कर दें अभी से एकदम से ख़त्म कर दें, ये संभव ही नहीं है। अगर ऐसा किया तो बहुत सारे काम रुक जाएँगे। Coal fired plant are responsible for nearly 70% of India's green house gas emission. कि कोल, कोयले वाले जितने भी प्लांट है वो जिम्मेदार हैं लगभग 70% इंडिया की ग्रीन हाउस गैस इमिशन में। यानी कि हमारे इंडिया जो है जितनी भी ग्रीन हाउस गैस प्रोड्यूस करता है, ठीक है, या जनरेट करता है, उसमें 70% तो कोयले वाले क्या हैं, फ्यूल हैं। अगर ये बंद हो जाएं तो तुरंत ही नीचे 70% आ जाएगा carbon emission. Developed countries that have made commitment to give up coal often have other larger fossil fuel resources as backup. कि डेवलप्ड कंट्री जितने भी उन्होंने भी कमिटमेंट किया तो छोड़ने के लिए, गिव अप करने के लिए कोयल के लिए, ठीक है, ऑफन ज़्यादातर हैव अदर लार्ज, और दूसरे देशों ने भी ऐसे डेवलप कंट्री हैं और छोटे भी हों उन्होंने भी किया कि फॉसिल फ्यूल को गिव अप करने की रिसोर्सेज एज बैकअप। लेकिन फॉसिल फ्यूल क्या है, एक ऐसा रिसोर्सेज है जो बैकअप यानी कि बाद में काम भी आ सकता है, ऐसे एकदम से नहीं छोड़ सकते हम इसे, ठीक है जी। जब एकदम से छोड़ने का मतलब है फिर काफ़ी प्रॉब्लम हो सकती है। आगे देखिए, United States join 56 other countries, UN, ठीक है, यूनाइटेड स्टेट ने ज्वाइन किया 56 दूसरे country at Dubai. Commitment to completely eschew coal for its energy use by 2035। कि एस्च्यू का मतलब होता है गिव अप करना, छोड़ देना, कि दूसरे देश से किया कि वो छोड़िए, आप भी छोड़िए फॉसिल फ्यूल को 2035 तक बिल्कुल बिल्कुल छोड़ दीजिए ऐसा, ठीक है, यूएस ने बोला। अब यूएस खुद भी नहीं कर पाता 100% की बात, तो दूसरे से कैसे कहना अलग है और रियलिटी में नहीं कर पाते। हाउएवर मतलब हालांकि the US only draw about 20% of its energy from coal and at least 55% from oil and gas with the plan to actual produce more of it by it is 2030 than at present. हालांकि यूएस ओनली ड्रॉ, ड्रॉ मतलब निकालता है 20% ऑफ एनर्जी फ्रॉम कोल से निकालता है, ठीक है, ध्यान रखना, एंड 55% ऑयल से एंड गैस से लेता है वो एनर्जी। विद प्लान्स, उसका जो प्लान है actually produce more of it by 2030 than at present, कि 2030 तक वो और भी गैस से और ऑयल से एनर्जी लेगा, मतलब फ्यूल, कोल जो फ्यूल है उसका, ठीक है, फॉसिल फ्यूल, उससे वो एनर्जी प्रोड्यूस करना बंद कर देगा, जिससे कि कार्बन एमिशन क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। 2030 तक देखते हैं कि 100% ऐसा अमेरिका कर पाता है नहीं कर पाता है। The paradox, paradox of the world major economies commitment to renewable energy is that it is not as of now actively geared to replace fossil fuel.
द पैराडॉक्स, इसमें जो बात है ना, है तो सच्चाई वाली बात, लेकिन कुछ अजीब सी लगती है, झूठी सी लगती है पैराडॉक्स, ठीक है, विरोधाभास एक तरीके से। कैसा, वर्ल्ड मेजर इकोनॉमी, जो बड़ी बड़ी जो देश हैं, ये डेवलप्ड देश हैं, कमिटमेंट, उनका जो कमिटमेंट है, वचन है उनका या वादा है रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ, is that it is not as of now, as of now मतलब अब तक उनका जो वादा है, actively gear to replace the fossil fuel, कि फॉसिल फ्यूल को वो रिप्लेस कर देंगे, ये उनका प्रॉमिस है, ये वादा है, बात तो सही है, लेकिन हर देश नहीं कर सकते। जैसे चाइना की बात करें, हम इंडिया की बात करें, इतनी जल्दी थोड़ी कर देगा जैसे अमेरिका कर देगा। अमेरिका ऑलरेडी डेवलप्ड है, इसीलिए ऐसा है। Till there is an honest commitment, एक जब तक honest commitment to actually replacing existing future fossil fuel capacity with clean energy, कि जब तक कि ऑनेस्ट कमिटमेंट नहीं होता कि वो रिप्लेस कर रहे हैं एग्जिस्टिंग, ठीक है, और फ्यूचर फॉसिल फ्यूल कैपेसिटी को, ठीक है, ग्रीन एनर्जी, एनर्जी की तरफ या क्लीन एनर्जी की तरफ प्लेज करें वो एंड डिक्लेरेशन दें, ठीक है, are worth little more than paper they are drafted on, कि उससे ज़्यादा डिक्लेरेशन करें जो पेपर पे लिख करके दे देते हैं, नहीं उससे काम नहीं चलना, एक्चुअल में क्या करा है, एक्चुअल में रिप्लेस करें, ठीक है, क्या करें, वास्तव में रिप्लेस करें। तो ये था आज का editorial. I so you have enjoyed this, and अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप यहाँ से ले सकते हैं टेलीग्राम चैनल से, जिसका लिंक मैंने नीचे दिया हुआ है। और आपको क्या-क्या चाहिए, एमसीक्यू कैसे लगे ये मुझे ज़रूर बताएं, आपने सॉल्व किया है नहीं किया है, और कम्युनिटी में भी डालता हूँ, उसे सॉल्व किया करो, ठीक है। तब तक के लिए bye bye, take care, have a good day.